आज के इस सिंगल वीडियो में हम दो तीन टॉपिक देखने वाले हैं कि Tally Prime में आपको कैसे करना है। नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman education hub में। आज इस वीडियो में सबसे पहले हम देखने वाले हैं कि TDS payable, salary payable and PF payable का लेजर आपको कैसे क्रिएट करना है Tally Prime में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करके देख लेते हैं कि इन तीनों पेबल के लेजर को आपको कैसे क्रिएट करना है Tally Prime में।
तो देखिए, सबसे पहले मैंने सैलरी पेबल का लेजर क्रिएट किया है। अंडर आपको रखना है करेंट लाइबिलिटीज़ के। अब करेंट लाइबिलिटीज़ के क्यों? क्योंकि जो हम सैलरी देते हैं, जो आपकी सैलरी पेबल होगी वो आपके बिजनेस, आपके कंपनी के लिए अल्टीमेटली इनडायरेक्टली एक्सपेंसेस होते हैं, तो वो करेंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में आते हैं जो कि आपको पे करने होते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट लेजर हम क्रिएट करेंगे PF पेबल का, जो एम्प्लॉय की PF पेबल होती है तो वो भी करेंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में आती है, क्योंकि जो PF पेबल होता है वो कंपनी को पे करना होता है। तो यहाँ पे PF पेबल का जो लेजर हम क्रिएट करेंगे अंडर सेम ग्रुप के करेंट लाइबिलिटीज़ के करेंगे एंड इसको सेव कर लेंगे। थर्ड हम क्रिएट करेंगे ESIC payable का, इसका भी जो ग्रुप है आपको करेंट लाइबिलिटीज़ करना है एंड इसको आप सेव कर लीजिए। तो इस टाइप से करेंट लाइबिलिटीज़ के अंडर में salary payable, PF payable, ESI payable, इसका लेजर आपको क्रिएट कर लेना है। और TDS पेबल का भी लेजर अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं और सैलरी पे डिडक्ट होता है तो उसका लेजर भी आप अंडर करेंट लाइबिलिटीज़ के क्रिएट कर सकते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है, अगर आप Tally Prime सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं, after one year Tally Prime software जो है वो अपडेट होता है और सॉफ्टवेयर अपडेशन के लिए Tally Prime कंपनी आपको Tally Prime सॉफ्टवेयर अपडेशन का इनवॉइस रेस करते हैं। तो Tally Prime का जो सॉफ्टवेयर है अगर आप इसको अपडेट करवाते हैं तो उसकी इनवॉइस को आपको कैसे एंट्री करनी है ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि Tally Prime सॉफ्टवेयर अपडेशन का आपको एंट्री कैसे पास करना है Tally Prime में।
तो गेटवे ऑफ टैली से आपको क्रिएट पे एंड then laser पे क्लिक करना है। यहाँ से हम क्रिएट करेंगे, सबसे पहले उस कंपनी का लेजर क्रिएट कर लेते हैं जिनसे हम ये परचेज़ करने वाले हैं। Tally Prime सॉल्यूशन का जो कंपनी है उसका नाम मैं क्रिएट कर लेती हूँ अंडर सन्ड्री क्रेडिटर्स के। Maintain balances bill by bill yes कर लीजिए, पार्टी का एड्रेस फिल कर लीजिए, स्टेट कर लीजिए एंड जो जीएसटी नंबर है इस कंपनी का, जो टैली कंपनी है उसका फिल कर लीजिए। उसके बाद जो आप सॉफ्टवेयर लेंगे तो सॉफ्टवेयर चार्जेस के नाम से आप लेजर क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट लेजर हम क्रिएट कर लेते हैं सॉफ्टवेयर चार्जेस का।
तो जो आप सॉफ्टवेयर अपडेट कराएंगे उसकी एंट्री हम इसी लेजर के अंडर में करेंगे। अंडर आपको करना है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, क्योंकि जो सॉफ्टवेयर चार्जेस आप देंगे अल्टीमेटली आपके बिजनेस के लिए इनडायरेक्टली एक्सपेंसेस होगा। यहाँ पे यस प्रेस करने के बाद यहाँ इसका जो एसएससी कोड है वो फिल कर लीजिए। नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में आपको not applicable अगर इंटर स्टेट से परचेस कर रहे हैं सर्विस को, अगर लोकल से परचेस कर रहे हैं तो purchase taxable 18% tax rate apply करते हुए टाइप ऑफ सप्लाई में सर्विसेज कर लीजिए एंड इसको हम सेव कर लेंगे। अब मैं आपको शो करती हूँ, चलिए जो हम सॉफ्टवेयर अपडेट कराएंगे और उसकी इनवाइस जब आप रिसीव करेंगे तो उसकी एंट्री आपको कैसे करनी है वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। तो गेटवे ऑफ टैली से आपको वी प्रेस करना है। इसकी एंट्री आप जर्नल वाउचर में भी कर सकते हैं, चाहे तो परचेस वाउचर में भी कर सकते हैं। दोनों पे इम्पैक्ट एक ही होता है, तो परचेस वाउचर हम सेलेक्ट कर लेते हैं एंड जो हम सर्विस पे परचेस करेंगे उसकी एंट्री हम इस वाउचर में करेंगे, जैसे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा शो नहीं होता है तो राइट हैंड साइड से चेंज मोड पे क्लिक कीजिए एंड अकाउंटिंग इनवॉइस आपको सेलेक्ट करना है। तो इस टाइप से जो परचेस वाउचर का मोड है वो ओपन हो जाएगा एंड इसी मोड में हम इनवॉइस की एंट्री करेंगे। सप्लायर्स का इनवॉइस नंबर फिल कर लीजिए, पार्टी अकाउंट नेम, तो जो हमने Tally Prime कंपनी जो क्रिएट की थी उसका हम लेजर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद देखिए हम सॉफ्टवेयर चार्जेस जो हमने क्रिएट किया था वो सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको लेजर के लिए डिस्क्रिप्शन मिलता है जिसमें कि आप मेंशन कर सकते हैं कि आपने जो है सॉफ्टवेयर अपडेट करवाया है या फिर कोई आपने सर्विस परचेस की है, तो जो भी आप नरेशन में यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मेंशन करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको टैक्सेबल वैल्यू फिल करनी है, तो सपोज़ कीजिए 4000 प्लस जीएसटी का आपका बिल है तो 4000 एंड उसके ऊपर हम C G S T and S G S T apply करेंगे क्योंकि हम लोकल एरिया से परचेस कर रहे हैं, तो इसीलिए 9% सी जी एस टी और 9% एस जी एस टी हम अप्लाई करेंगे। और उसके बाद ये इनवॉइस कंप्लीट हो जाएगा। तो इन this way आपको भी अपने जो सॉफ्टवेयर परचेस की एंट्री है इसी तरीके से करनी है जैसे मैं आपको स्क्रीन पे शो कर रही हूँ। तो यहाँ नरेशन में आप मार्क कर सकते हैं कि आपने सॉफ्टवेयर अपडेट करवाया है, किस कंप्यूटर का अपडेट करवाया है, वो भी सारी चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। जितना भी आप नरेशन में मेंशन करना चाहें नरेशन में मेंशन आप कर सकते हैं। अब ये जो हमने सॉफ्टवेयर परचेस कर लिया है उसका लेजर अगर आपको देखना है तो हम क्लिक करेंगे गो टू में एंड यहाँ से टैली कंपनी का जो लेजर है वो हम ओपन कर लेते हैं। Then हम लेजर रिपोर्ट्स में जाएंगे, उसके बाद हम जाएंगे लेजर वाउचर में एंड यहाँ से उस लेजर को ओपन कर लेंगे। अब आप देखेंगे इतना हमने परचेस किया था 4720 का। अब इतने का हम पेमेंट कर देंगे तो यहीं से ऑल्ट ए प्रेस करना है आपको, राइट हैंड साइड से पेमेंट वाला वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद हम यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लेंगे जिस भी डेट में हम पेमेंट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जिस कंपनी से हमने ये परचेस किया है उसका हम यहाँ पे अमाउंट कर देंगे डेबिट। इनवाइस रेफरेंस जो है वो एडजस्ट कर लीजिए, किस बैंक से कर रहे हैं वो बैंक सेलेक्ट करना है आपको एंड इसको सेव कर लेना है। तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, सबसे पहले हमने सॉफ्टवेयर अपडेट करवाया था, उसका इनवाइस रिसीव किया था, उसके बाद हमने पेमेंट कर दिया है। तो इस पार्टी का जो लेजर है वो नील हो चुका है। इसी टाइप
थर्ड टॉपिक हम देखने वाले हैं, अगर आप quotation बनाते हैं, किसी पार्टी को quotation बना के देते हैं तो quotation पे आपको कैसे बैंक डिटेल को अपडेट करना है, जैसे कि आपका बैंक नेम हो गया, बैंक अकाउंट नंबर, आईएफएस, तो बैंक से रिलेटेड जो भी सारे डिटेल्स हैं वो कैसे आप इनेबल कर सकते हैं अपने quotation पे, सो that इससे पार्टी के लिए भी इजी हो जाएगा। अगर आपका quotation डन हो जाता है तो ईजिली quotation पे आपका जो बैंक डिटेल मेंशन है उसके थ्रू पार्टी आपको ईजिली पेमेंट कर सकता है। तो चलिए इन सारे वीडियोस को, इन सारे टॉपिक्स को वन बाय वन हम देख लेते हैं।
तो गेटवे ऑफ टैली से आपको क्रिएट पे जाना है, उसके बाद हम जाएंगे वाउचर टाइप पे एंड यहीं से आपको quotation का वाउचर क्रिएट करना है। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है, मैं आपको शो करती हूँ। ऑल्टर पे जाके वाउचर टाइप पे एंड यहाँ देखिए quotation से मैंने क्रिएट किया हुआ है। इस टाइप से वाउचर का नेम quotation रख सकते हैं आप and select type of voucher में आपको सेल्स ऑर्डर रखना है and activate this type of voucher में यस कर दीजिए। मेथड ऑफ वाउचर नंबर में आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर सकते हैं, न्यूमेरिकल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए इसको सेव कर लीजिए। अब मैं आपको शो करती हूँ गेटवे ऑफ टैली से डी एस एस प्रेस करेंगे हम एंड देखिए जो हमने क्रिएट किया था quotation वाउचर वो आपको यहाँ पे ब्लू कलर में मैंने हाईलाइट कर दिया है। अब एक एंट्री करके शो करती हूँ। सपोज़ कीजिए कि किसी को हमें quotation देना है तो गेटवे ऑफ टैली से we press करना है, राइट हैंड साइड से अदर वाउचर पे क्लिक करके यहाँ से quotation का जो वाउचर है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। डेट चेंज कर लीजिए, उसके बाद पार्टी अकाउंट नेम सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से आप ऑल्ट से प्रेस करके न्यू पार्टी का लेजर भी क्रिएट कर सकते हैं। अब उसके बाद हमें नेम ऑफ आइटम, जिस प्रोडक्ट का आप quotation बना रहे हैं वो प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लीजिए, क्वांटिटी सेलेक्ट कर लीजिए, जिस रेट से आप कर रहे हैं वो रेट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद इसके ऊपर हम टैक्स अप्लाई करेंगे C G S T and S G S T, क्योंकि हम लोकल पार्टी के लिए बना रहे हैं। इस टाइप से जो quotation है वो रेडी हो चुका है। अब मैं आपको शो करती हूँ, हम प्रिंट पे जाएंगे, करेंट पे जाएंगे एंड इसका प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। तो यहीं से एफ फोर प्रेस करेंगे तो ये जूम हो जाएगा। देखिए quotation आपको शो हो रहा है। नीचे जब आप देखेंगे कहीं पे भी आपको बैंक डिटेल और कंपनी का टर्म एंड कंडीशन शो नहीं हो रहा है। तो कैसे शो होगा, चलिए कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। तो सबसे पहले हम वाउचर में कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, टर्म एंड कंडीशन को इनेबल करेंगे। तो यहाँ पे गेटवे ऑफ टैली पे जाइए और वहाँ से आपको जाना है ऑल्टर पे।
उसके बाद हम जो quotation का वाउचर टाइप में जाके ओपन कर लेंगे, quotation को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ देखिए सेट ऑल्टर डिक्लेरेशन, इसको आपको यस करना है। ऑलरेडी इसमें बाय डिफ़ॉल्ट Tally Prime से डिक्लेरेशन होता है, अगर आपको ये सेम रखना है तो आप रख सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको डिलीट कर लीजिए। एंड जो भी आपके कंपनी का टर्म एंड कंडीशन जो भी नॉर्म्स हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो जो भी कंडीशन आपको रखना है यहाँ पे आप टेक्स्ट कर सकते हैं अपने मैसेज को, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दे देती हूँ। टर्म एंड कंडीशन कर देते हैं। एंड सपोज़ कीजिए कि जो आप मटेरियल सेल, सेल करते हैं उसको आप वापस नहीं लेते हैं, तो यहाँ पे आप डिक्लेरेशन दे सकते हैं, we are here declare that once good sold will not taken back. कुछ इस टाइप से जो भी आप डिक्लेरेशन देना चाहते हैं वो अपने टर्म एंड कंडीशन में आप यहाँ पे टेक्स्ट कर सकते हैं, पॉइंट वाइज भी कर सकते हैं एंड इसको सेव कर लीजिए। तो मैं आपको शो करती हूँ। अगेन हम उस quotation को ओपन कर लेते हैं, देखते हैं कि ये टर्म एंड कंडीशन वहाँ पे एक्टिवेट हुआ है या फिर नहीं। तो यहाँ देखिए quotation में हम जाएंगे एंड उसके बाद यहाँ पे जो हमने quotation जस्ट बनाया था उस पे जाना है, प्रिंट पे जाना है, करेंट पे, एंड इसका प्रीव्यू हम देख लेते हैं। तो जैसे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, देखिए डिक्लेरेशन में आपको term and condition and we are declare that good one sold will not taken back, कुछ जो भी आप यहाँ पे मेंशन करेंगे वो आपको यहाँ पे मैसेज शो होगा। अब Bank Details को कैसे आपको इनेबल करना है, तो यहीं पे हम करेंगे कॉन्फ़िगर पे क्लिक एंड उसके बाद नीचे आप स्क्रॉल डाउन करते हुए आएंगे तो कंपनी डिटेल्स में आपको शो Bank Details शो होगा। एंटर प्रेस करके आपको यस कर लेना है एंड बैंक नेम में एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ बैंक ओपन हो जाएगा एंड आपकी कंपनी में जितने भी बैंक हैं वो आपको शो होंगे एंड जिस भी बैंक को आप quotation पे मेंशन करना चाहते हैं उस बैंक को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने एस बी आई बैंक कर लिया है। अब चलिए प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। तो प्रीव्यू पे हम क्लिक करेंगे। अब स्क्रॉल डाउन करके नीचे हम आएंगे तो देखिए मैं आपको शो करती हूँ। सबसे पहले यहाँ देखिए कंपनी बैंक डिटेल आपको शो हो रही है, बैंक का name, account number, IFS and जो डिक्लेरेशन चाहिए था हमें, टर्म एंड कंडीशन जो चाहिए था वो भी हमें यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस टाइप से आप Tally Prime में अपने quotation में Bank Details को इनेबल कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। आप मेरे चैनल को भी सर्च कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education Hub. आपको वहाँ पे प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। आई होप ये जो तीनों टॉपिक्स मैंने आप लोग के साथ इस वीडियो में शेयर किए हैं, ये टॉपिक्स आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.